चलिए आज बात करते हैं data management के बारे में। data management कैसे किया जाता है, तो चलिए हम ओपन करते हैं एक्सेल को। एक्सेल को ओपन करेंगे, यहाँ हमारे पास इस तरीके से serial number, name, father's name, mother's name, D O B, address. इसके बाद यहाँ क्रम से डेटा में अगर इस प्रकार मिलता है तो हम डेटा को मैनेज किस तरीके से करते हैं। ये तो बहुत छोटा डाटा है, अगर हमें काफ़ी डाटा ज़्यादा हो फिर हम कैसे करेंगे। सीरियल नंबर के नीचे सीरियल नंबर आए, उसके बाद नेम के नीचे नेम आना चाहिए, फादर्स नेम के नीचे फादर्स नेम। इस तरीके से डेटा को व्यवस्थित कैसे करते हैं तो चलिए समझते हैं। यहाँ पे हम इसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद हम उतने ही कॉलम सेलेक्ट करेंगे जितने यहाँ पे रो हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात। तो यहाँ पे हम कॉलम जो सिलेक्ट करेंगे कहीं से भी कर सकते हैं, सात रो सेलेक्ट करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात। यहाँ काफ़ी संख्या में सिलेक्ट करने के बाद यहाँ हम करेंगे यहाँ से बॉर्डर और इसमें डाल देंगे कोई कलर। इसके बाद यहाँ से हम फर्स्ट रो को डार्क करेंगे। इसके बाद यहाँ हमें कोड टाइप करना होगा डेटा को मैनेज करने के लिए। हमें यहाँ पे लिखना होगा क्यू आर, ये कैपिटल लिखेंगे, क्यू आर स्पेस। इसके बाद अब हमें यहाँ पे वो नंबर देना है जो नंबर सीरियल नंबर हमारा किस कॉलम में, यानी कि सीरियल नंबर जो लिखा है इसका सेल नंबर हमें यहाँ पे लिखना है। तो सेल नंबर क्या है, बी फाइव। तो यहाँ पे लिखेंगे बी फाइव। इसके बाद अगले कॉलम में चलेंगे तो इसी तरह बी फाइव यानी कि क्यू आर बी फाइव यहाँ, यानी कि यहाँ पे सीरियल नंबर आएगा। इसके बाद अगर बात करें तो यहाँ पे फिर से हमें लिखना होगा क्यू आर, और क्यू आर लिखने के बाद अब बी फाइव के बाद यानी नेम के बाद फिर आना चाहिए, सॉरी सीरियल नंबर के बाद आना चाहिए नेम। तो नेम हमारा किस सेल में है, बी सिक्स, तो बी सिक्स। इसके बाद आगे इसी तरह हम मोबाइल नंबर जो लिखा है यहाँ तक यानी कि बी इलेवन तक लिखेंगे इसी रो में। तो Q R B seven, Q R B eight, Q R B nine, Q R B ten, इसके बाद लिखेंगे क्यू आर बी इलेवन। यहाँ तक लिखने के बाद यानी कि क्यू आर बी इलेवन वाले कॉलम में हमारा क्या आएगा, मोबाइल नंबर। अब इसके बाद की बात करें तो हमें नीचे अब क्यू आर बी फाइव का मतलब है यहाँ पे सी एस आर नंबर आएगा। एस आर नंबर के नीचे हमें अपना एस आर नंबर ही चाहिए, तो इसके लिए यहाँ पे अब हमें जो करना होगा क्यू आर और इसके नीचे में कौन सी सेल चाहिए, बी इलेवन यानी वन नंबर यहाँ पे आना चाहिए। तो वन नंबर जो है वो हमारा किस किस सेल में है, बी ट्वेल्व, तो बी ट्वेल्व। इसके बाद की बात करें तो इसके बाद इसी तरह अब क्यू आर बी सिक्स का मतलब है कि यहाँ पे क्यू आर बी सिक्स में है हमारा नेम, तो क्यू आर बी सिक्स के नीचे यानी नेम के नीचे क्या आना चाहिए, नेम। तो बी थर्टीन में आदित्य प्रताप सिंह जो नेम है वो आएगा। तो इसके लिए हमें करना होगा क्यू आर बी नेम किस में, बी थर्टीन, ठीक है। इसी तरह हम आगे बढ़ाएंगे तो बी थर्टीन के बाद फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन और एटीन तक लास्ट मोबाइल नंबर यहाँ पे दिया गया। तो हम यहाँ पे क्रम से ही लिख देंगे क्यू आर बी फोर्टीन, इसके बाद Q R B fifteen, Q R B sixteen और क्यू आर बी सेवनटीन, इसके बाद क्यू आर बी एटीन। यहाँ तक हमें लिखने के बाद अब हम करेंगे इसमें ये, यहाँ थोड़ा समझेंगे। क्यू आर बी फाइव का मतलब है यहाँ पे एस आर नंबर आएगा और एस आर नंबर के नीचे क्यू आर बी ट्वेल्व का मतलब है कि एस आर नंबर के नीचे बी ट्वेल्व यानी कि वन नंबर आएगा। तो ऐसे ही हमें कहाँ तक ये डाटा कलेक्ट करना है, टू तक, यानी कि दो रो में। ये तो बहुत छोटा डाटा है, जब हमारे पास बड़ा डाटा होता है, काफ़ी संख्या में डाटा होता है, दस हज़ार बीस हज़ार तक सेल जो होती हैं रो, तब हम इस डाटा को कैसे मैनेज करेंगे उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। यहाँ से हम करेंगे क्या कि इसे करेंगे अब सेलेक्ट, और सेलेक्ट करने के बाद हमें कितने तक निकालना है, दो का ही निकालना है, दो सीरियल नंबर। तो हम यहाँ पे इसमें तो ये name, S R number, name, father's name, mother's name, ये सब आ गए। इसके बाद यहाँ पे वो पोस्ट आएगी, इसको करेंगे ड्रैग, ड्रैग करने के बाद यहाँ तक खींच देंगे। अब देखते हैं यहाँ पे सेलेक्ट बना रहने देंगे। इतना करने के बाद यानी कि खींचने के बाद दो हमने जो रो हैं वो दो इसलिए किए हैं कि यहाँ पे एक और दो ही लोगों के डाटा जो है सबमिट है इसमें, और भी होता तो हम नीचे तक ड्रैग कर लेते। अब हम यहाँ पे करेंगे कंट्रोल के साथ में एच यानी रिप्लेस, या आप सीधा यहाँ पे जाएंगे होम में और होम में यहाँ फाइंड सेलेक्ट पे यहाँ पे है रिप्लेस, या तो आप इस पे क्लिक करें और या फिर डायरेक्ट शॉर्टकट की कंट्रोल के साथ में एच प्रेस करेंगे कंट्रोल के साथ में एच, और एच प्रेस करने के बाद यहाँ हम लिखेंगे फाइंड what. Find what कराएंगे Q R. Q R find what में लिखने के बाद रिप्लेस विद, यानी कि क्यू आर की जगह क्या आना चाहिए, इक्वल, यानी कि जो जैसा लिखा है वैसा आना चाहिए। तो इक्वल का रिप्लेस विद में इक्वल करेंगे और यहाँ से अब हम कर, आ, करेंगे रिप्लेस ऑल। यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि एक ही सेकंड में और यहाँ से पूरा डाटा मैनेज हो गया। इसी तरह आप कितने भी बड़े डाटा को मैनेज कर सकते हैं इसके द्वारा। देख सकते हैं सीरियल नंबर के नीचे सीरियल नंबर है। इसके बाद नेम की बात करें तो नेम के बाद यहाँ आदित्य प्रताप सिंह दूसरे नंबर पे लिखा है। तीसरे नंबर पे इनके फादर्स का नेम सुखबीर सिंह यादव। इसके बाद की बात करें तो मदर्स नेम के नीचे मदर्स नेम कुमकुम लता। इसके बाद बात करें डी ओ बी तो डी ओ बी के नीचे डी ओ बी लिखी यानी डेट ऑफ बर्थ। इसके बाद एड्रेस की बात करें तो सागर इंक्लेव शिकोहाबाद, तो ये एड्रेस के नीचे एड्रेस लिखा है। इसके बाद जो कॉलम है हमारा वो है मोबाइल नंबर, तो मोबाइल नंबर के नीचे इन्हीं का मोबाइल नंबर यहाँ पे दिया हुआ। इस तरह आप कितने भी बड़े डाटा को मैनेज कर सकते हैं। तो कैसी लगी वीडियो? वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें तथा अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।